We are queer पर आप सभी का स्वागत है और आज हम एक नई कहानी की शुरुआत कर रहे हैं। ये कहानी प्यार और इमोशंस से भरी हुई है। इससे पहले कि हम कहानी शुरू करें, जो नए हैं चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लें हर रोज़ पोस्ट होने वाली गे लव स्टोरीज सुनते रहने के लिए। इसके साथ आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर भी खूबसूरत गे लव स्टोरीज का लुत्फ उठा सकते हैं। कहानी शुरू होती है बर्थडे पार्टी से, जहां नैतिक अपने बड़े भैया, भाभी और माँ पापा, चाचा चाची और उनके बच्चे और सिस्टर्स के साथ सभी के साथ खड़ा हुआ है। और नैतिक का सात साल का भतीजा अपने चाचू नैतिक का हाथ पकड़े केक की तरफ देख रहा है, क्योंकि बर्थडे सोमिल का ही था, यानी कि नैतिक के भतीजे का। नैतिक दिल्ली से बिहार के एक छोटे से गांव आया था भतीजे के जन्मदिन की पार्टी में, और वो अकेला नहीं आया था, बल्कि साथ में उसका दोस्त शिविन था। शिविन बैंगलोर से था और नैतिक शिविन साथ रहते थे। दोनों रूममेट थे, पर दोनों अलग अलग I T company में जॉब करते थे। शिविन को हिंदी समझ नहीं आती थी। शिविन तेलुगु और इंग्लिश समझता था, टूटी फूटी हिंदी समझ लेता था, पर फिर भी पकड़ तेलुगु और इंग्लिश में अच्छी थी। शिविन का रंग बहुत डार्क था। अब यहाँ रंग भेद की बात लग सकती है आपको, पर शिविन का रंग बिल्कुल काला था। नैतिक भतीजे हाथ पकड़े केक कटने का इंतजार करता है और सोचता है कि कब इन सबके बीच से निकल सकूं। सात साल का सोमिल काफ़ी प्यारी सी मुस्कान लिए अपने चाचू को देखता है। चाचू परेशान खड़े हैं। नैतिक का दिया गिफ्ट खोलकर वो देखना चाहता था कि आखिर चाचू ने बॉक्स में दिया क्या है। पर सबकी खुशी के बीच जहां नैतिक का पूरा परिवार खड़ा था, अंदर ही अंदर नैतिक परेशानियों से जूझ रहा था, पारिवारिक टॉर्चर से जूझ रहा था। केक कट होते ही नैतिक अब वहां से निकलकर अपने कमरे में चला जाता है बिना कुछ कहे, और कमरे में जाने के बाद तकिया के नीचे सर दबाकर रोने लगता है। नैतिक देखने में गोरा चित्ता खूबसूरत सा बंदा, अच्छी जॉब भी करता है, लाइफ सेटल्ड है, पर ज़्यादा खुलकर बातें नहीं करता है। नैतिक के पीछे पीछे उसकी माँ आती है और कहती है कि लिफाफा तुम्हारे बगल वाले टेबल पर रखी हुई है, सुबह जवाब देना है, इसलिए तुम अच्छे से देख लो, और हाँ, परसों तक रुकना ही होगा।
क्योंकि तेरे चाचा ने सारा इंतजाम कर दिया है। और इतना कहकर नैतिक की माँ वहाँ से चली जाती है, जिसके बाद नैतिक और ज़ोर ज़ोर से रोने लगता है। नैतिक को ना खाने की पूछी और ना ही उसका हालचाल लिया। थोड़ी देर बाद चाचा की बढ़ती जो बड़ी बेटी थी वो भी कमरे में आई और उसने थोड़ा सा देखा, उसे लगा कि हाँ शायद भैया दुखी हैं। उसने अपने तरफ से जो फॉर्मेलिटी निभानी थी उसने भी निभाई कि भैया आपने खाना खाया या नहीं, और फिर वो चली गई वहाँ से। अब दूसरी तरफ हॉल में जहाँ बर्थडे की पार्टी चल रही थी, सिविन जो कि नैतिक का दोस्त था, उसने नैतिक के चाचा के साथ बैठकर कुछ देर बातें की। तब चाचा ने सिविन को पकड़ लिया और पूछताछ चालू कर दी नैतिक के जीवन के बारे में कि आखिर करता क्या है दिल्ली में, उसके पर्सनल लाइफ के बारे में। सिविन को चाचा जी की भाषा समझ में नहीं आती थी क्योंकि वो बिहारी भाषा में पूछ रहे थे। फिर भी हाँ और ना में कुछ चीज़ों के जवाब दे दिए सिविन ने। सिविन ने नैतिक को परेशान होकर कमरे में जाते देखा था, इसलिए सिविन उसके पीछे जाकर बात करना चाहता था, पर चाचा ने यहाँ पर रोक रखा था। सिविन को कुछ समझ नहीं आता कि आखिर चल क्या रहा। एक तो सभी भोजपुरी में बात कर रहे थे और नैतिक का दुखी होना उसे अटपटा सा लगा। लगभग दो घंटे बाद जब सिविन नैतिक के कमरे में गया, नैतिक के हाथ में नींद की गोलियां देखी। सिविन घबरा गया कि कहीं नैतिक ने कुछ गलत न कर लिया हो। वो तब सिविन पास गया और नैतिक को नींद से जगाया। नैतिक उठ ही नहीं रहा था। सिविन ने जबरन किया और तकिया लूट लिया। पूरा तकिया आंसू से गीला हो चुका था। सिविन घबरा गया कि आखिर चल क्या रहा है, कहीं इसने कुछ कर तो नहीं लिया। उसने तुरंत पूछा नैतिक से कि रो क्यों रहे हो? तब नैतिक ने कहा कि ये जो हाथ में गोलियां देख रहे हो, मन तो कर रहा है ये पूरा खा जाऊं। खैर तुम्हें कल सब पता चल जाएगा, मैं अभी कुछ बताने के हालत में नहीं हूँ। तब अब सिविन की जिद पर वो कहता है कि ठीक है, ये सामने पड़ा लिफाफा देखो, तब सारी बात समझ में आ जाएगी। सिविन ने लिफाफा उठाया और देखा कि दो खूबसूरत लड़कियों के फोटो हैं उस लिफाफे के अंदर, जिसमें पीछे उनका पूरा बायोडाटा लिखा हुआ है। सिविन समझ जाता है कि आखिर ये रिश्ते का मामला है, शादी का मामला है। सिविन नैतिक से कहता है कि ब्रो, तेरे पेरेंट्स तो बहुत खतरनाक हैं, मुझे नहीं पता था कि तेरे चाचा पॉकेट में गन लेके घूमते हैं और इनकी मर्जी के खिलाफ तू गया तो मुझे नहीं लगता कि ये शांत बैठेंगे, बहुत बखेड़ा खड़ा हो जाएगा। नैतिक ने कहा कि मैं पहले से परेशान हूँ, मुझे और परेशान मत कर, तू डरा मत मुझे, मैं जानता हूँ कि मेरे फैमिली वाले कैसे हैं, इसी वजह से तो मैं बहुत दुखी हूँ। नैतिक बैठता है और शिविन से कहता है कि यार सुन, तू एक काम कर, तू वापस दिल्ली जाना और और रौनक से कह देना कि मैं मर गया, मैं नहीं रहा। शिविन कहता है कि दिमाग खराब है क्या तेरा, रौनक मुझे मार डालेगा और अगर उसे मैंने ये बात बताई तो क्या पता उसने कोई कदम उठा लिया, और तू इतना ज़्यादा अपसेट क्यों है। तब नैतिक ने बताया कि परसों चाचा ने सगाई का प्लान तक कर लिया है, ये दोनों लड़कियां एक ही फैमिली की और इनमें से किसी एक को पसंद करना ही है। मम्मी पापा ने डेडलाइन दे दी है। कहाँ आकर फंस गया हूँ मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा, ये मेरे घर वाले हैं या फिर मेरे दुश्मन हैं। इससे पहले भी कितनी चीज़ें हो रखी हैं मम्मी के साथ, पापा के साथ, चाचा जी के साथ, पर कोई समझने को तैयार नहीं। सबको अपनी झूठी इज्जत प्यारी है। दोस्तों, रौनक असल में अभी दिल्ली में है और वो नैतिक और रौनक एक दूसरे से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। दोनों एक समलैंगिक रिश्ते में हैं। सिविन स्ट्रेट है और वो नैतिक और रौनक दोनों का अच्छा दोस्त है, उन दोनों को समझता है। रात को सिविन ये सब सुनकर परेशान हो जाता है। नैतिक को अपने साथ टेरेस पर लेकर के जाता है सिविन, ताकि मूड ठीक हो जाए उसका। और दोनों चुपके से छत पर जाकर सिविन अपने पॉकेट से पहले तो दो सिगरेट निकालता है, एक अपने लिए एक नैतिक के लिए। अब दोनों ही छत में दो घंटे में लगभग दो सिगरेट से शुरुआत करके पंद्रह से बीस सिगरेट फूक चुके होते हैं। और तब दोनों इतने मतलब कि नशे में धुत हो जाते हैं, सर उनका इतना भारी हो जाता है कि नीचे कमरे में आते हैं और रौनक को कॉल करता है। और अब घर में जो चल रहा था, रौनक को नैतिक ने सारा हाल बताया और सिविन ने रौनक को ये बता दिया कि इसके घर वाले बहुत खतरनाक हैं, तुम तो मिले भी नहीं हो, और चाचा जी नेतागिरी में है तो साथ में कट्टा लेकर के घूमते हैं। सिविन ने सब कुछ बता दिया। अब सिविन बात कर ही रहा था। अब इस पर रौनक ने कहा कि तुम लोग कब तक लौटोगे मुझे ये बताओ, हम कोई रास्ता निकालेंगे। अब सिविन से फ़ोन छीनकर नैतिक रौनक को दुखी मन से समझाता है कि अब शायद तुम्हें कोई और देख लेना चाहिए, हमारे बीच कुछ नहीं हो सकता।
नैतिक दुखी था और उसने रौनक से ठीक से बात तक नहीं की, जिससे रौनक बहुत परेशान हो जाता है। रात यूं ही गुजर जाती है और सुबह जब आंख खुली, सामने सोमिल रोते हुए जिद कर रहा था कि चाचू चाचू आपने जो कार गिफ्ट की है उसकी बैटरी ख़त्म हो गई है, मुझे नई बैटरी दिला दो। नैतिक ने कहा कि जा पहले भाभी से चाय के लिए बोल दे बेटा, बैटरी मैं दिला दूंगा। चाय पिया तक नहीं था और देर रात जगने की वजह से सिविन हाफ निक्कर में पूरा बेड पर कवर कर लिया था उसने बेड को और पड़ा हुआ था, यूं ही सो रहा था, गहरी नींद में था। उसे होश ही नहीं कि यहाँ घर में सब जल्दी उठ जाते हैं और कई बार आते जाते रहते हैं। अब उसे ये दिल्ली लग रहा था। अश्विन के उठने तक नैतिक ने चाय तो पी लिया था और फिर नहा भी लिया था, ब्रश भी कर लिया था और तब नाश्ता माँ लेकर के आई और पूछा कि दोनों में से कौन पसंद है, जल्दी बता। तब नैतिक बहुत हर्ट हुआ और माँ की आंखों में देखते हुए उसने कहा कि आपको जिससे मेरी शादी करानी है कर दीजिए, मुझसे क्या पूछ रहे हो, मेरी मर्जी कब चली है जो अब चलेगी, आज तक कुछ मेरी मर्जी के हिसाब से हुआ भी है। अब हाँ कह दिया कह करके मिठाई मिठाई जो है वो बंटवा दी गई और अगले ही दिन सगाई का डेट भी फिक्स हो गया, क्योंकि नैतिक को दिल्ली लौटना था, सबको पता था कि जॉब में है, चला जाएगा। नैतिक ने पूरे दिन कुछ नहीं खाया, भूख प्यास जो मिट गई थी। और फिर सगाई करते वक्त नैतिक की आंखों में आंसू थी। सगाई हो जाने के अगली सुबह की फ्लाइट से अश्विन और नैतिक लौट गए दिल्ली। अब दिल्ली जाते जाते ये जो सफ़र था उस बीच काफ़ी परेशान रहे दोनों के दोनों, नैतिक और अश्विन दोनों ही। एयरपोर्ट पर लेने के लिए रौनक आया और रौनक को देखते ही नैतिक ज़ोरों से रोने लगा। उसने गले से लगा लिया और जी भर के रोया। अब आगे की स्टोरी क्या मोड़ लेगी हम नेक्स्ट पार्ट में जानेंगे दोस्तों। क्या माँ बाप और समाज के खातिर नैतिक शादी कर लेगा या कोई चमत्कार होगा, जानेंगे अगली सुबह पाँच बजे। स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आज के लिए तो बस इतना ही। Thanks for listening. Have a good day. Love is love.